हलो दोस्तों हो मैं परशान और आई पियो के सीजन में एक और आई पियो का index लेकिए हम आपके सामने आ गए हैं और आज जो कंपनी का index करने जा रह हैं इस कंपनी का नाम है northern & Chamber और इस आई पियो का भी हम बांकी सारेॲ आई पियो के तरह dehtil analysis करके बताएंगे एस आई चाहते हैं क्या यह IPO हमें कुछ profit बना के देगा या फिर नहीं देगा और देगा तो कितना देगा सब कुछ मैं आपको details बताऊंगा जिसके basis पे आप खुद से decision ले सकते हो कि इस IPO में आपको apply करना है या फिर avoid और सबसे कर्च देने काम करते हैं उसका एक या दो जगह specialization होता है तो इसका कहा इसका आपका माइक्रो फाइनस अक्टर में specialization को वहीं तक सिमित करकर नहीं रखा इसके बाद भी अपने बिजनस को एक्स्टेंड करा है दूसरे सेक्टर में जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं अ करने काम करती है यागर आपको घर चाहिए ले सकते हैं वहां के लगजरी घर के लिए यह फाइनेस नहीं करते है है तो चलिए इसके बिजनस मॉडल को तो हमने देख लिया लेकिन जो भी कंपनी फाइनेंस सेक्टर में रहाता है उसके पास experience कितना है वो भी हमें देखना होता चलिए इस पॉइंट के ऊपर भी हम बात करते हैं तो अगर हम इसके experience और expertise की बात करें तो इसके पास 15 साल का वास्ट experience है और इतने साल से अपने बिजनस को सही तरीके से रन कर पाना यह management की काविलियत को दिखाता है क्योंकि ऐसा सेक्टर है जहां पर regulatory guidelines काफी जवरदस थे और आप डेली सुनते हैं कि कभी किस बैंक पर या फिर NBFC पर restrictions लगा दिया गया तो इस business को रन कर पाना बहुत मुस्किल है regulatory compliance को follow करते वे management कर रही है तो उसका काविलियत माना जाएगा तो आगे बढ़ते हैं और हम IPO timeline और IPO details के उपर बात कर लेते हैं ताकि IPO कभ open हो रहा हो और IPO का details क्या हो हमें पता चल सके तो यह जो IPO open हो रहा है 16th of September को open हो रहा है और 19th of September को close हो जाएगा और same date को एक और IPO open हो रहा आर्केट developers का उसका भी हमने detail analysis करा है और अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा तो जल्दी से वह वीडियो भी देख लिजे क्योंकि दोनों IPO same date को open हो रहा है और दोनों में से किसी एक को अगर आपको apply करना है तो वह कौन सा होगा वह आर्केट developers का होगा या फिर northern art का सब्सक्राइगा और 24 सब्टेंबर को लिस्टिंग के टाइम यह कितना profit बना के देगा यह तो उसी दिन पता चलेगा लेकिन मैं इस वीडियो की जड़े इसी चीज को find करने की कोसिस करूंगा तो चलिए अब हम सीधे बात करते हैं IPO details के ऊपर तो इसका lower price band 249 का upper price band 263 का lower price band तो भूली जाए सिर्फ आपको upper price band पे IPO को apply करना है यानि cut-up price पे तभी आपको allotment मिलेगा lot size के बात करें तो 57 shares का lot size वहने बाला है और अगर आप इस IPO में single lot के लिए apply करते हैं जो fund चाहिए होगा approximately 15,000 चाहिए होगा exact बात करें तो 14,991 यानि 15,000 से सिर्फ आपका 9 रुप issue रखा गया है और OFS है 277 करोड यह नहीं इस company के IPO में OFS भी है तो हम valuations के ऊपर काफी तीखी नज़े रखेंगे कि valuations कहीं महंगात तो नहीं है लेकिन उस सबसे पहले जो सबसे important point है financials जो दिखाता है कि company fundamentally कितना strong है उस point को पर बात करते हैं financials के ऊपर अगर हम focus करें तो 16 करोड था Fy23 में बढ़के हो गया आपका 13 11 करोड यहनी 1311 करोड और Fy24 में इंक्वीज होके हो गया लगवग आपका 1900 करोड यहनी यहां पर अगर हम बात करें तो 50% का growth हमें दोनों financial देखने को मिला है अगर हम बात करें तो profit after tax की बात कर इसमें भी शांदार growth देखने को Fy23 में और Fy23 से 24 करोड की तरफ हम जाते हैं 242 करोड का profit होगी आपका 317 करोड के profit में बदल गया यहनी revenue और profit after tax दोनों का डेटा काफी शांदार है और IPO का सॉरी financials काफी शांदार होने के बाब जोद भी consistency यह दिखा रहा है net worth और विजर्वन surplus की बात करें तो इसमें भी कोई problem नहीं है total borrowings जो इस सेक्टरी company रहती है वो एक तरही से सस्ता कर्ज लेती है और मेहंगा कर्ज देती है तो total borrowings पे नजर नहीं दोराना है तो overall हमने financials देखा तो financials ठीक ठा के कहीं से भी कोई problem नहीं है रेकिन financials का लाबा और भी बहुत कुछ देखने होते हैं फिर जाके हम final decision पे आते हैं इसलिए इस वीडियो का हम complete analysis आपके साथ share करते हैं और वीडियो को without skip के वे पूरा देखना है तभी जाके आप overall एक बहतर decision ले सकेंगे बीच में कहीं पे miss कर देंगे या छोड़ देंगे तो आप एक बहतर decision नहीं ले पाएंगे इसलिए वीडियो को पूरा देखिए और पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को subscribe करके bell icon भी जरूर दबा दीजे ताकि आगे जो भी IPO हैगा उस IPO का analysis आप अब तक पहुंच जाएगा वह भी सही टाइम पर तो return on equity और return on capital employed यानि आरोई और रसी का data नहीं आया है अगर data आता है तो हम अपने YouTube पोस्ट के जरिए या फिर ट्विटर के जरिए अब तक पहुंचा देंगे डेप्टी के बात करें तो 3.9 की करीब है तो इस पर focus ही नह महंगा है नहीं IPO महंगा भी नहीं है तो जितना फियर वैलुएशन हो सकता था उतना फियर वैलुएशन डाला गया है तो क्या इसमें लिस्टिंगेंस के chances है या नहीं है बताऊंगा बस थोड़ा सा इंतजार केजिए क्योंकि कुछ और details के basis पे हम वो चीज पता करेंगे व सबसे बरा नाम जो आ रहा है वह आपका बजाज फाइनेंस का और अभी बजाज हाउसिंग फाइनेंस का एक IPO भी आ रहा है तो पूरा सेक्टर तो मैच नहीं कर रहा है लेकिन लगभग यह सेक्टर मैच कर रहा है और कुछ दिगज आईपियो को छोड़के अगर हम इस सेक कम हो सकता है क्यों कि हमारे पास प्शनस बहुत जादा है जैसे यहीं पर देख लीजए अगर आपको बैसाथ फाइनेंस में पैसा लगाने के लिए लोग लगा जाये तो आप किसमें लगाएंगी और इसी बाते बैसी फाइनेंस को लोग चुकुच करेंगे कुए क्योंकि इसके साथ कई सालों का experience भी है और अच्छा खासा return भी दिया है इसके लाबा चोला मंडल भी है और आप देख सकते हैं पुनावाला फिनकॉप भी है S.B. FC Finance भी और भी कई सारे है और latest आपका जियो finance भी इस sector में entry कर चुका है तो हमारे पास options की कोई कमी नहीं है बस यहाँ पर पैसे की कमी हो जाती है धेरो company का options हमारे सामने आता है तो अगर मैं आप से सवाल पूछू कि northern our capital में हम क्यों पैसा लगाए जहां हमारे पास बहुत सारे options available है तो इसका कोई सटीक जवाब नहीं मिलता है तो इसलिए सब होने के बावजूद में डिमांड नहीं आ सकता है इस पॉइंट को ध्यान रखना और यह कोई नहीं बताएगा इसलिए मैंने बोला कि वीडियो को पूरा देखिए complete और सटिक एनालिसिस आप तक पहुचाना हमारा काम है वांकि price to book value के हिसाब से अगर हम देखें तो महंग प्रॉफिट के तर्म में देखें तो ठीक ठाक परफॉमेंस है लेकिन जो मैंने आपको बताया था उस फैक्टर को ध्यार में रखते हुए डिसीजन लेना है यहां पर हम पॉजिटिव निगेटिव के उपर बात करते हैं फिर हम फाइनल डिसीजन लेंगे कि इस IPO का डिमा अप्लाइंस होते हैं जिसको फॉलो करना होता है और इसको फॉलो करना वाकई बहुत डिफकल्ट है टेक्नलोजी ड्रिवन एप्रोच है यह नि टेक्नलोजी का अच्छा खासा इस्तमाल कर रहा है यह ध्याम लखना और फाइनेंस काफी जाता है जो कि मैंने आपको बताए तो वो सब दिगज कंपनी इस फिल्ड में है एकनॉमिक डाउंट्वेंड होता है तो इस सेक्टर पे अच्छा खासा हमें इंपक्ट देखने को मिलता है तो पॉजिटि नेगेटिव कोई खास सिरियस वाला नहीं है लेकिन इसको ध्यान रखना है आई प्यो में अपलाई क करने से पहले लिस्टिंग की बात करें तो वर्स्ट केस में यह आपका सेवन हंड़ेड टू वन थावजन का लॉस दे सकता है यह एक हजार से ज्यादा का लॉस नहीं देगा चांसे बहुत कर है लेकिन अगर माहल खराब हो गया तो कुछ नहीं किया जा सकता है लेकिन अग देख रहा है तो यहां पर हमने क्या गोला था कि options बहुत सारे हैं तो आपको क्या करना वह आपको खुद से decision लेना है आपको apply करना या फिर नहीं करना और आपका जो भी decision है कमेंट करके जोड़ बताएगा आपके कमेंट का इंतजार हैगा इस वीडियो में इतना ही मिलते नेक्स्ट वीडियो में जय हिंद्ध